hunk 125 के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। जी हाँ भाई, हीरो की जो hunk है, ये गाड़ी आपको इंडिया में 125 सीसी के साथ देखने को मिल जाएगी। और hunk जो है आज भी इंडिया में बनाई जाती है, लेकिन इस गाड़ी को कोलंबिया और बांग्लादेश में सेल किया जाता है। और इसका जो नाम है कहीं पर hunk और कहीं पर इसको सेल किया जाता है थ्रिलर के नाम से। लेकिन ये गाड़ी आपको इंडिया में hunk 125 के नाम से देखने को मिल जाएगी। थ्रिलर आने को आ सकता है, लेकिन जो भी कहो आपको ये hunk की ही याद दिलाएगी, क्योंकि दोनों के जो लुक्स हैं वो आपको ऑलमोस्ट सेम मिलेंगे। लेकिन ये गाड़ी अब आपको 125 सीसी इंजन के साथ देखने को मिल जाएगी, जिसमें कि आपको single cylinder five speed gear box देखने को मिलेगा। और ये गाड़ी आपको लगभग 12 बीएचपी का पावर देगी। टॉर्क आपको लगभग 11 एनएम के आसपास तक का देखने को मिलेगा। और आपको hunk में मिलेगा सिंगल सिलेंडर, वो आपको बता ही दिया मैंने। बाकी जो माइलेज है वो आपको मिलेगा 65 से 70 के बीच में। और गाड़ी की जो top speed है वो आपको 110 के आसपास तक का देखने को मिल जाएगी। बाकी जो बाइक के लुक्स हैं वो आपको डिस्प्ले पर दिख ही रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें आपको ऐसी मिलेंगी नई जो कि सिर्फ इंडिया में मिलेंगी, जैसे कि आपको मिलेगा फुली एलईडी का हेडलैम्प। साथ ही जो गाड़ी में हेडलैम्प मिलेगा उसमें आपको मिलेगा इंटीग्रेटेड डीआरएल, जो कि काफ़ी अच्छा लगने वाला है। बाकी यार इंडिया में आपको मिलेगा hunk 125 में एलईडी का टर्न सिग्नल इंडिकेटर, और जो कि ये इंडिकेटर आपको हज़ार लाइट के साथ देखने को मिल जाएगा। बाकी जो भाई इसकी बैक प्रोफाइल है, पीछे आपको मिलेगा टेल लाइट, एलईडी का इंडिकेटर वगैरह सेम मिलेगा। बाकी जो बाइक का मीटर कंसोल होगा वो आपको मिलेगा फुली डिजिटल, जिसमें कि आपको मिल जाएगी मोबाइल फ़ोन की connectivity, message, call, turn by turn navigation. और भाई जो डिस्प्ले है वो आपको कलर टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिलेगा। और भाई ये हीरो की ओर से आने वाली 125 सीसी में प्रीमियम बाइक होने वाली है। बाकी जो है गाड़ी में आपको मोबाइल चार्जिंग का पोर्ट मिलेगा। बाइक की जो हैंडल होगी hunk 125 की वो आपको सिंगल पीस में देखने को मिलेगा, जो कि आपको ब्लैक पेंटेड मिल जाएगी। बाकी यार बाइक की जो सीट है वो आपको मिलने वाली है स्प्लिट की, जो कि आपको स्टेप अप सीट भी कह सकते हैं। और जो ग्रैब रेल हैं वो आपको मिलेंगे प्लास्टिक के, जो कि आपको मिलने वाले हैं स्प्लिट में। और भाई गाड़ी का वेट आपको काफ़ी कम देखने को मिलेगा, भाई ये काफ़ी लाइट वेट मशीन रहेगी। फ्रंट में भी आपको मिलेगा डिस्क और पीछे भी आपको मिलेगा डिस्क का ऑप्शन। बाकी जो है ये गाड़ी आपको सिंगल चैनल एबीएस के साथ मिलेगी 125 होने के बाद भी, क्योंकि भाई हीरो की जो एक्सट्रीम है उसमें आपको मिलता है एबीएस, तो भाई डेफिनेटली आपको जो हीरो की थ्रिलर आएगी या hunk आएगी 125, इसमें भी आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलने वाला है।
बाकी जो भाई फ्रंट टायर है वो आपको मिलेगा 90 सेक्शन का, और जो टायर पीछे का है वो आपको मिलेगा 110 सेक्शन का। बाकी जो है बाइक में आपको मिलने वाला है और उसका भाई जो फ्रंट सस्पेंशन है वो आपको मिलेगा टेलीस्कोपिक का, और भाई जो पीछे के सॉकर है वो आपको मिल जाएंगे मोनोशॉक, जो कि भाई सेवन स्टेप एडजस्टेबल रहेगा। बाइक का जो स्विंग आर्म होगा वो आपको बॉक्सी शेप में देखने को मिलेगा। अब जो है बात करते हैं गाड़ी के बॉडी पैनल्स, तो भाई जो गाड़ी के बॉडी पैनल्स हैं वो आपको ओल्ड वाली hunk की याद तो दिला ही चुके होंगे। बाकी जो है भाई टैंक पे आपको मिलेगा टैंक फ्लैप, जिसपे कि आपको थ्रिलर या फिर आपको hunk की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। बाकी जो भाई गाड़ी के साइड के पैनल्स हैं ये आपको मिलेंगे बिल्कुल ही नए। जो भाई डिस्प्ले पे आपको दिख रहा है कुछ ऐसा ही आपको मिलता जुलता मिलेगा, ऑलमोस्ट ऐसा ही नहीं रहेगा। इंडिया में थोड़ा सा बेटर आएगा, थोड़ा सा अपडेट हो गया आएगा, हैवी और मस्कुलर होके आएगा। बाकी जो है भाई ये बाइक आपको नवंबर दिसंबर के आसपास तक का लॉन्च होती हुई मिल जाएगी। और इसका जो भाई प्राइस होगा एक्स शोरूम वो आपको लगभग एक लाख रुपए के आसपास तक का स्टार्टिंग एक्स शोरूम मिलेगा। और भाई ऑन रोड जाएगी वन पॉइंट ट्वेंटी लाख रुपीज़ के आसपास तक का। और भाई ये सारे प्राइस एक्सपेक्टेड हैं। बाकी जो है गाड़ी में आपको सिंगल स्टैंड, डुअल स्टैंड ये सारी चीज़ें मिलेंगी भाई। साथ ही आपको मिलेगा engine kill switch, self start, I three S और भाई गाड़ी में आपको किक स्टार्ट भी मिलेगा भाई, चाहो तो वेट कर लो। बाकी यार भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।